हेलो एवरीवन, Poonam's Cookery में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एकदम pure Bihari style original litti chokha की रेसिपी बनाएंगे और ये रेसिपी हम कढ़ाई में आज बनाकर तैयार करेंगे, तो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है ये रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए लिट्टी चोखा को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सत्तू बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने 15 से 20 लहसुन लिया है, इन्हें मैंने बारीक काट लिया है। इसके बाद मैंने हरा धनिया को बारीक काट लिया है। इसके साथ मैंने 5 से 6 हरी मिर्च लिया है और 1.5 इंच अदरक के टुकड़े को बारीक काट लिया है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट है। इसके बाद हमें चाहिए होगा 2 कप जितना सत्तू। यहाँ पर मैं चने का सत्तू का इस्तेमाल कर रही हूँ। चने के सत्तू की रेसिपी अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमें बताइए कमेंट बॉक्स में, हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो यहाँ पर 2 कप हमने चने के सत्तू को डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें बाकी के मसाले डालते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर अजवाइन लिया है आधा चम्मच जितना। इसे हम अपने हाथों पर क्रश करके डालेंगे। हाथों पर कर, क्रश करने से इस तरह से इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर रिलीज़ होता है और सत्तू का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद मैंने यहाँ पर मंगरेला लिया है, जिसे हम कलौंजी भी कहते हैं, इसे भी हम इसमें डाल देते हैं। इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं, इसे भी अपने हाथों पर रगड़ लेते हैं। तो जीरा को हमने डाल दिया है। इसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देते हैं, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। थोड़ा सा हींग भी डाल रहे हैं, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है हमारे लिए हींग। यहाँ पर मैंने अचार का मसाला लिया है, आप घर में किसी भी अचार के मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आम के अचार का मसाला का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर मैंने 1 से 1.5 चम्मच डाल दिया है। इसमें आप स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए। और अब हम इसमें डालेंगे 2 नींबू का रस। तो यहाँ पर हम छन्नी की मदद से इसके बीज को अलग कर लेते हैं और यहाँ पर नींबू के रस को डाल देते हैं। इसमें खट्टा डालना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने यहाँ पर 2 नींबू का रस का इस्तेमाल किया है। इससे अगर इसमें खट्टा बना रहता है तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो प्याज डाल भी सकते हैं, चाहे तो प्याज ना भी डालें। अगर आप प्याज डालते हैं तो आप इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए मैं यहाँ पर प्याज को नहीं डाल रही हूँ। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे और अब हम इसमें डाल रहे हैं सरसों का तेल। ध्यान रहे आपको इस बात का कि सत्तू को बनाते समय सरसों का तेल से ही अच्छा स्वाद आता है, रिफाइंड ऑयल का या फिर किसी फ्लेवर्ड ऑयल का इस्तेमाल ना करें। तो यहाँ पर मैं सरसों के तेल से पूरे सत्तू को इस तरह से देखिए मसलते हुए मिला रही हूँ। तो मैं थोड़ा सा और डाल देती हूँ। तो सत्तू को बनाने में आपको 5 से 6 चम्मच सरसों का तेल लग जाता है। तो यहाँ पर अच्छे से इस तरह से दबाएंगे और ये देखिए लड्डू की तरह जब ये बनने लगे तो हमारा सत्तू बिल्कुल तैयार हो जाएगा।
आप इस सत्तू के स्टफिंग को 12 से 15 दिनों तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। अभी एक बार आप सत्तू के स्टफिंग को एक बार टेस्ट कर कर देख लीजिए, नमक कम ज़्यादा तो नहीं है, मेरा तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो मेरा यहाँ पर स्टफिंग बिल्कुल तैयार हो गया है और आप इस स्टफिंग को बहुत ही ईजिली स्टोर भी कर सकते हैं। तो ये हमने सत्तू बनाकर रेडी कर लिया है। अब अपने बाकी के चीज़ों को भी हम देख लेते हैं। तो अब हम बनाएंगे लिट्टी चोखा का चोखा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बैंगन। बैंगन को हम बीच से इस तरह से कट करेंगे और ये आप देख सकते हैं, बिल्कुल आपको इस बात का ध्यान रखना है कि बैंगन में कीड़े ना हो। और इसके बाद यहाँ पर मैंने लहसुन लिया है, इस तरह से हम बीच में डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर रिलीज़ होता है। इसके बाद यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च है, इसे भी मैं यहाँ पर बीच में लगा देती हूँ। तो जब हम बैंगन को पकाते हैं तो इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर रिलीज़ होता है। और एक बात मैं आपको बता देती हूँ कि बैंगन को पकाने से पहले इसमें कट लगाना बहुत ज़रूरी होता है। साथ में मैंने दो टमाटर लिए हैं, अगर आपको देसी टमाटर मिलते हैं तो उसी का इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सरसों तेल लिया है और बैंगन के ऊपर इस तरह से अच्छे से लगा देंगे, टमाटर के ऊपर भी लगा देते हैं। तो दोस्तों देसी टमाटर का बारे में मैं आपको बता रही थी, तो देसी टमाटर से हमारा चोखा बहुत अच्छा बनता है। तो चलिए इस चोखे को बनाना हम शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्टैंड ले लिया है और इसके ऊपर हम बैंगन को इस तरह से प्लेस कर देते हैं और यहाँ पर अपने साइड में दोनों टमाटर को भी रख देते हैं। तो इन्हें हम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर पकने देंगे और इसके बाद दो से तीन मिनट के बाद हम इसे बीच से इस तरह से थोड़ा-थोड़ा घुमाते हुए पकाते हैं। जब तक इनके ऊपर से ब्लैक स्पॉट्स ना आ जाए तब तक हमें इन्हें पकाना है। तो इस तरह से ऊपर नीचे करते हुए आप सब जगह से इन्हें पका लीजिए और इनके ऊपर से ब्लैक स्पॉट्स आ जाएगा। बिल्कुल आपको इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सात से आठ मिनट में ये हो जाता है। तो ये आप देख सकते हैं अच्छे से हमारा बैंगन और टमाटर पक चुका है। तो टमाटर भी थोड़ा सा बचा हुआ है, तो बैंगन अच्छे से हो गए तो मैं इसे हटा लेती हूँ और टमाटर को भी हम इसी तरह से पकाएंगे और इसके बाद हम इसे ठंडा होने देंगे गैस फ्लेम को बंद करने के बाद। इसके बाद मैंने यहाँ पर आटा लिया हुआ है, आटा को मैंने गूँथ कर रखा हुआ है और स्टफिंग को हमने पहले से बना कर रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए आटे में से इस तरह से लोई तोड़ेंगे और आटे को स्मूथ कर कर हम इसके ऊपर से सूखा आटा लगाकर इस तरह से हम कटोरी की तरह इसे बना रहे हैं। इस कटोरी में हम अपने फिलिंग को भरेंगे और फिलिंग को मैं यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच जितना भर देती हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, और थोड़ा सा ऊपर से सूखा आटा लगाते हुए हम इसे दबाते हुए ऊपर से बंद करेंगे। तो आप इस प्रोसेस को अच्छे से देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये बहुत ही इजी सा प्रोसेस है, आप लोगों को इसमें बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसलिए मैं आपको सारे प्रोसेस को दिखा रही हूँ।
तो आप देख सकते हैं, थोड़ा सा इसे गोल घुमाते हुए हम इसे दबा देते हैं अच्छे से, जिससे कि स्टफिंग हर एक जगह अच्छे से फैल जाए। तो ये हमारा पहला तैयार हो गया है। दूसरे को भी हम सेम प्रोसेस से बनाएंगे। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने तो आपको आटा गूंथने की रेसिपी बताई ही नहीं। तो दोस्तों, मैंने आप लोगों के साथ कई सारे वीडियोस में आटा गूंथने की रेसिपी शेयर की हुई है। अभी रिसेंटली हमने एक वीडियो बनाया था आलू के पराठे की, उसमें भी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है आटा गूंथने की रेसिपी। सेम प्रोसेस से मैंने इस आटे को भी गूँथा है। दोस्तों, अगर मैं आपको आटा गूँथ के बताती इस वीडियो में तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाता, इस वजह से मैंने आटा गूँथ के आपको नहीं बताया है। अगर आपको देखना है आटा गूँथने की रेसिपी तो आप आलू के पराठे की रेसिपी को देख सकते हैं, उस वीडियो में मैंने आपको अच्छे से बताया हुआ है। तो उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन पे प्रोवाइड कर देती हूँ। और देखिए यहाँ पर हमने सेम प्रोसेस से ये दूसरे वाले को भी बनाकर रेडी कर लिया है। इसी सेम प्रोसेस से मैंने पाँच यहाँ पर लिट्टी बनाकर तैयार कर लिया है। पाँच से छः हमने पहले से बनाया है। अब मैं आपको इसे बनाकर दिखाती हूँ सबसे पहले। अब हम लिट्टी बनाने के लिए देख लेते हैं, हम कढ़ाई में बनाएंगे लिट्टी तो किस तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई लिया है और यहाँ पर मैं नमक ले रही हूँ। तो एक कटोरी जितना मैंने नमक लिया है और नमक को मैं कढ़ाई में अच्छे से फैला लेती हूँ, ये आप देख सकते हैं। तो अगर आपके पास पहले से यूज़ किया हुआ नमक भी पड़ा हुआ है बेकिंग के लिए जिसे आपने यूज़ किया, तो आप यहाँ पर उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसके ऊपर कोई कटोरी रख देंगे जिससे कि इसका हाइट बढ़ जाए। आप यहाँ पर किसी स्टैंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको छोटे से कटोरी के साथ दिखा रही हूँ। इसके ऊपर से हम स्टैंड रख देंगे जिसके ऊपर हम अपने लिट्टी को रखकर बेक करेंगे। और यहाँ पर मैं लिड ले लेती हूँ और लिड लगा देती हूँ और हम इसे प्रीहीट करके रखेंगे दस मिनट तक। लो फ्लेम पर हम इसे प्रीहीट कर लेंगे और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो जब हमारा कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसके ऊपर के जो लिड है इसे हटा लेते हैं। काफ़ी अच्छे से हमारा कढ़ाई एकदम गर्म है। इसके ऊपर से हमने जो लिट्टी बनाया हुआ है इसे हम एक एक करके डाल देते हैं। तो इस तरह से देखिए थोड़ा सा स्पेस रखते हुए बीच में हम रख देते हैं। तो यहाँ पर मैं एक साथ पांच लिट्टी को बना रही हूँ। थोड़ा सा स्पेस आप रखिएगा ज़रूर, ताकि लिट्टी जब फूलेगी तो ये अच्छे से इसके पास जगह रहे फूलने की। तो ये हमने लिड लगा दिया है। तो अब हम इसे इसी तरह से बेक होने देते हैं कढ़ाई के अंदर और आपको इसे बेक करने में पंद्रह से बीस मिनट का वक्त लग जाएगा। जब तक हमारा लिट्टी बेक हो रहा है तब तक हम यहाँ पर चोखा की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंगन टमाटर अच्छे से ठंडा हो चुका है, पक चुका है। तो अब इसके ऊपर के जो ब्लैक से स्किन है इसे हम हटा देते हैं। आप चाहे तो किसी चाकू का भी मदद ले सकते हैं। तो इस तरह से ये हाथों से भी बहुत ही ईजिली निकल जाती है। तो ये आप देख सकते हैं हमने टमाटर का यहाँ पर स्किन निकाल लिया है अच्छे से और ये दूसरे टमाटर का भी हम निकाल लेते हैं और बैंगन का भी सेम प्रोसेस से हम निकाल लेंगे। लेकिन इसके अंदर जो हमने यहाँ पर मिर्ची और लहसुन रखा है इसे हम सबसे पहले हटा लेते हैं और इसके बाद बैंगन के छिलके को हम इस तरह से हटा लेंगे।
तो बहुत ही इजी सा प्रोसेस है बैंगन के छिलके को हटाना, लेकिन आप यहाँ पर अच्छे से हटाइएगा छिलके को। छिलके को हटा लिया है मैंने और ये आप देख सकते हैं इसके जो ऊपर का भाग है इसे हम काट लेते हैं। और इसके बाद हम बैंगन को इस तरह से अच्छे से आप देख सकते हैं किस तरह से काट रहे हैं। बहुत ही अच्छे से हमने काट लिया है इसे। और इसके बाद टमाटर को भी हम सेम प्रोसेस से कट कर रहे हैं। तो आपको इस तरह से बिल्कुल काट लेना है ताकि इसमें बिल्कुल भी बड़े बड़े चंक्स ना रहे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ये चोखा बनता है दोस्तों, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। और ये हमने जो लहसुन और मिर्च डाला हुआ था बैंगन के अंदर, इसके ऊपर से हम छिलके को हटा लेते हैं लहसुन से, आप देख सकते हैं। और जो मिर्ची की डंडी है इसे भी हम हटा लेते हैं और इसे भी हम इसी तरह से बिल्कुल चॉप कर देंगे एकदम फाइनली। ये आप देख रहे हैं एकदम फाइन हम यहाँ पर इसे चॉप कर लेते हैं। लहसुन को भी सेम तरह से। ये आप देखिए इसका बहुत अच्छा स्मोकी सा टेस्ट आता है, तो ये बहुत ही अच्छा लगता है ये चोखा। और अब हम इसे एकदम हाथों से अच्छे से मैश कर लेंगे। ये बहुत अच्छे से पक चुका है तो मैश भी बहुत ही आसानी से हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ऐसा चोखा बहुत ही टेस्टी बनता है, आप लोग इसे बनाइएगा ज़रूर। बहुत ही अच्छा और बहुत ही डिफरेंट सा चोखा ये है। तो ये देखिए सब चीज़ों को हम अच्छे से अपने हाथों से मैश करते हुए बना रहे हैं। जब ये अच्छे से मैश हो जाए तो हम इसमें डालेंगे दो उबले हुए आलू। इन्हें हम अच्छे से मैश कर लेते हैं इन उबले हुए आलू को। तो ये आप देख सकते हैं हमने आलू को यहाँ पर मैश कर लिया है। तो अब हम इसमें बाकी के मसाले को भी डालेंगे, लेकिन इससे पहले आलू को भी अच्छे से हम मिला लेते हैं। तो देख सकते हैं आप, हमने बैंगन और टमाटर के साथ आलू को बहुत अच्छे से यहाँ पर मिला लिया है। तो अब अपने बाकी को भी चीज़ों को हम डाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च लिया है, इसे हम डाल देते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया, हरा धनिया से तो बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, तो आप इसे स्किप बिल्कुल भी ना करें। और इसके बाद ये हमने थोड़ा सा सरसों तेल डाला है और नमक डाल देंगे। एक बात का याद रखें, इस रेसिपी में सरसों तेल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सरसों तेल से ही वो अच्छा स्वाद आपको मिलता है। सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और सरसों तेल को हमने इसमें कच्चा ही डाला है। सब चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हमारा चोखा रेडी हो गया है। तो अब हम अपने लिट्टी को भी देख लेते हैं। तो 10 मिनट के बाद मैंने लिड को ओपन किया है और अब हम इसे टर्न कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं ये लिट्टी हमारा बन रहा है। इसके ऊपर से एक थोड़ी सी कोटिंग आ चुकी है और ये ऊपर से आप देख सकते हैं इसके ऊपर से क्रैक आना शुरू हो गया है। तो ये बहुत अच्छे से भी अंदर से पक रहा है। तो हम इसे टर्न कर देते हैं और फिर से हम लिड लगा देंगे और इसे हम फिर से पकने के लिए रख देंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे और 10 मिनट तक मैंने इसे पकाया है, इसके ऊपर से बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। तो हम इसे टर्न कर देते हैं और पीछे साइड से भी हम कलर आने का इंतज़ार करते हैं। तो हम इसके फिर से लिड को लगा देंगे और, और हमें इसे पाँच से सात मिनट तक पकाना है और इसके बाद इस पे ऊपर से काफ़ी अच्छे से कलर आ जाएगा। तो यहाँ पर पाँच से सात मिनट के बाद मैंने इसे अच्छे से पकाया है और अब मैं लिड को ओपन कर रही हूँ और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये पक चुका है।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये पक गया है, अंदर से काफ़ी अच्छे से स्पॉट्स आ गए हैं। तो गैस के फ्लेम को अब हम बंद कर देते हैं और एक एक करके निकाल लेते हैं। काफ़ी गर्म है दोस्तों, तो आप इसे बहुत ही सावधानी से निकालिएगा। तो आप देख रहे हैं। तो चलिए अब इसे सर्व भी कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने चोखा रख लिया है साइड में कटोरी में, साथ ही सत्तू भी रख दिया है जो हमने स्टफिंग बनाई हुई है। और ये हमारा जो लिट्टी है ये बन गया है बिल्कुल। तो ये हमने लिट्टी को भी साइड में रख दिया है। इसके ऊपर से हम घी को लगाएंगे, तो बहुत अच्छे से हम घी को लगा देते हैं। बहुत ही टेस्टी सा ये लिट्टी चोखा हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों लिट्टी चोखा तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन इस तरह के लिट्टी चोखा आपने कभी नहीं खाई होगी। तो इसे ट्राई करना तो बिल्कुल बनता है, आप इसे बनाइएगा ज़रूर। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक bye bye and thank you for watching.